हेलो एवरीवन, कैसे आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, आप सभी के लिए Electricity Department यानी बिजली विभाग की तरफ से नई भर्ती 2024 के लिए Notification और आवेदन करने के लिए लिंक भी एक्टिवेट किए गए हैं। आप सभी लोग आने वाली 27 फरवरी 2024 तक घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन के माध्यम से ऑनलाइन तरीके से इन सभी पदों के लिए आवेदन कर पाएंगे। इस वैकेंसी की सबसे अच्छी खास बात यह कि बिना किसी अप्लीकेशन फ़ीस के आपको आवेदन करने का मौका मिलेगा और बिना किसी एग्जाम के केवल और केवल इंटरव्यू और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बेसिस पे आप सभी सिलेक्शन पा सकते हैं। बिजली विभाग का ऑफिस आपके गांव या जिले के अंदर जरूर बना होगा। कौन सी पोस्टें हैं, क्या काम होता है, यहीं पे आपको समझा देते हैं। पोस्ट नाम है मीटर रीडर, बिलिंग और कैश कलेक्टर का। आपके घर में मीटर जरूर लगा होगा, जिसकी रीडिंग लेने के लिए मंथ में कोई ना कोई आपके घर आता होगा। हो सकता है आपके घर कोई ना आता हो, वो अलग बात है, लेकिन रूल यही है कि हर महीने मीटर रीडिंग के लिए जाना होता है। बिलिंग यानी कि आपके जो भी यूनिट्स जितने भी खर्चा हुए हैं उसके हिसाब से आपकी बिलिंग होती है। और अगर आप बिल पेमेंट करना चाहते हैं तो हाथों हाथ आप वहां पे बिल पेमेंट करेंगे तो कैश कलेक्टर भी यहाँ पे आपका जो ऐड है पोस्ट। तो यहाँ पर कुल मिला के मीटर रीडर जैसे ही आपका सिलेक्शन होगा आपको मीटर रीडिंग के लिए जाना पड़ेगा, घर घर बिलिंग करनी पड़ेगी और वहां से जो पैसे मिलेंगे उसको कलेक्ट करना पड़ेगा। ये आपका काम हो गया। 10th पास कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल हैं। बीस हज़ार रुपये तक की सैलरी आपको मिल सकती है। मेल एंड फीमेल दोनों कैटेगरी के कैंडिडेट आवेदन करेंगे। आवेदन ऑनलाइन चलेगा, ऑल इंडिया लेवल पर आप लोग आवेदन करेंगे। तो अगर वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगती है तो लाइक करिएगा। आगे इस वीडियो में आपको Notification डाउनलोड करके और अप्लाई करने का प्रोसेस सारी चीज़ें बताई जाएंगी, तो वीडियो को स्किप मत करिएगा। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल Notification को ऑन करना बिल्कुल भी मिस मत करिए। आइए देखते हैं इस वैकेंसी की कंप्लीट जानकारी। तो दोस्तों, आपको आवेदन करने का, Notification डाउनलोड करने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया, तो आप लोग क्लिक करके इस पेज पे आ सकते हैं। यहाँ पर आने के बाद आप लोग देख सकते हैं बिजली विभाग भर्ती है 2024 के लिए। अधिक जानकारी के लिए आप लोग व्हाट्सएप ग्रुप को जरूर ज्वाइन करें ताकि आपको सभी लेटेस्ट अपडेट मिलती रहे। देख सकते हैं बिजली विभाग भर्ती है 2024 के लिए आपको ऑनलाइन आवेदन करना होगा। यहाँ देखिए वेरियस नंबर ऑफ पोस्टें आपको इस वैकेंसी के अंदर मिल जाती हैं, जहाँ पे पोस्ट नेम है इलेक्ट्रिसिटी मीटर रीडर, बिलिंग और कैश कलेक्टर की। आपकी जो उम्र है वो कम से कम 18 और अधिक से अधिक 40 साल की होनी चाहिए। अप्लीकेशन फ़ीस की बात करते हैं तो आपसे एक भी रुपये का अप्लीकेशन फ़ीस नहीं लिया जा रहा। आप सभी इन भर्तियों के लिए बिल्कुल फ्री में आवेदन कर पाएंगे। वैकेंसी डिटेल्स की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे कौन सी कंपनी रहेगी जिसके थ्रू ये वैकेंसियाँ आपको देखने को मिलेंगी। तो यहाँ पे बोरोसिल लिमिटेड करके एक कंपनी का नाम है, वहाँ से आपको ये वैकेंसियाँ देखने को मिलेंगी। कहाँ कहाँ से कौन कौन से राज्यों से अप्लाई कर सकते हैं, वैकेंसी डिस्ट्रीब्यूशन क्या रहेगा, तो भारत के किसी भी राज्य से आप सभी इन भर्तियों के लिए आवेदन कर पाएंगे। Then हम बात कर लेते हैं कि आपकी सैलरी क्या होने वाली है। सैलरी आपको ट्वेंटी थाउजेंड पर मंथ यानी कि बीस हज़ार रुपये तक पर महीने की देखने को मिल जाएगी। इसके अलावा आपका जो एजुकेशन है वो मैट्रिकुलेशन यानी कि 10th पास रखा गया है। अगर आप लोग कक्षा दसवीं पास आउट हैं तो आप लोग एक बार ज़रूर से अप्लाई करने का सोचिएगा। कब तक और कैसे आप लोग अप्लाई करेंगे, तो अप्लाई कैसे करेंगे उसके प्रोसेस के बारे में आपको आगे जानकारी दी जाएगी। कुछ डॉक्यूमेंट चाहिए होंगे, उसकी लिस्ट आप लोग देख सकते हैं और आपका सिलेक्शन बिना किसी एग्जाम के केवल और केवल इंटरव्यू के आधार पे होने वाला है। Then हम बात करते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में, जहां पे आपको बताया गया है कि 24 जनवरी 2024 से आवेदन शुरू हो चुके हैं, जिसकी आखिरी डेट है 27 फरवरी 2024 की। तो दिए गए समय सीमा में आपको आवेदन करना होगा, क्योंकि डेट्स जाने के बाद आप लोग आवेदन नहीं कर पाएंगे। अभी हम आते हैं सीधे यहाँ पे देखिए डाउनलोड Notification पे जाएंगे तो आपको Notification मिलेगा, लेकिन हम आपको डायरेक्ट apply online के बटन पे क्लिक करके apprenticeshipindia.government.in की ऑफिशियल वेबसाइट पे आके Notification और आवेदन करने के प्रोसेस के बारे में जानकारी दे देते हैं। यहाँ जो भी जॉब्स होती हैं सारी की सारी यूनिक और ओरिजिनल होती हैं, इसमें आपको कोई डाउट नहीं होना चाहिए, बस आपको जो है तो आवेदन करना आना चाहिए। देखिए post name assistant electricity meter reader billing and cash collector की दी गई है। इसके बाद यहाँ से आप लोग नीचे आते हैं तो आपको apply this, uh, sorry apply for this opportunity का बटन मिल जाता है, लेकिन एक बार इस वैकेंसी की कंप्लीट जानकारी देखें उसके बाद ही आवेदन करें। यहाँ पे देख सकते हैं इस्टेब्लिशमेंट नेम आपको दिया गया है, बोरोसिल लिमिटेड प्राइवेट सेक्टर की कंपनी है और ऑपरेटिंग स्टेट दो है, दो स्टेट में काम है। इसके अलावा यहाँ पे वर्किंग डेज के बारे में भी जानकारी मिलेगी। जो आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन हो मात्र खाली यहाँ पर 10th पास है, यानी कि अगर आप लोग दसवीं पास हैं तो आप सभी इन भर्तियों के लिए आवेदन कर पाएंगे। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं आपको टाइम ट्रेनिंग ब्लॉक्स बताया गया है, ट्रेनिंग का ड्यूरेशन है, पोस्ट आपकी कौन सी रहेगी, electricity meter reader billing and cash collector की। टोटल आपको fourteen number of vacancy openings मिल जाती हैं, जहां पे स्टार्टिंग का स्टाइपेंड आपको साढ़े छः हज़ार रुपये तक देखने को मिलता है। जेंडर में कोई आवेदन कर सकता है, एन ए पी एफ बेनिफिट भी आपको मिलेगा, एजुकेशन क्वालिफिकेशन और अप्लाई भी आप लोग इसके लिए कर सकते हैं। अप्लाई करना काफ़ी ईजी है। यहाँ पे देखिए लॉगिन और रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन मिल रहा है, तो आपको सबसे पहले यहाँ पे कैंडिडेट पे क्लिक करके अपने आप को रजिस्टर्ड करना पड़ेगा। तो इसके लिए आप लोग यहाँ पे रजिस्टर्ड एज अ कैंडिडेट की बटन पे क्लिक कर दें, जिससे यहाँ पे ऑप्शंस आ जाएंगे। आपको अपना फ़ोन नंबर और ईमेल आईडी डाल देना है और यहाँ पे जो कैप्चा कोड सिक्स अंक का दिख रहा है उसको डाल के वेरीफाई कर देना है। वेरीफाई हो जाने के बाद रजिस्टर्ड कर लेंगे और उसके बाद आसानी से आप चाहें तो लॉगिन करके इन वैकेंसीज़ के लिए आवेदन कर सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए यहाँ पे Notification दिया गया, इसको भी डाउनलोड कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।